नमश्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल सेट जी के नुस्के में दोस्तों मुमफली सर्धियों का सबसे लोगप्रिय टाइम पास है ठंड में दोस्तों और यारों के साथ समू में बैठ कर मुमफली खाने का अपना ही मज़ा है इसे सस्ता बादाम भी कहा जाता है इस बात से ही ये अनुमान लगाया जा सकता है कि इसमें लगबगो सारे तत्व पाये जाते हैं जो बादाम में होते हैं लेकिन बेहद सस्ती कीमत बर मुमफली की अपनी मिठास होती है लेकिन कम लोगों को ही पता होगा कि ये स्वास्ते के लिए भी बहुत जादा फायदे मन्द है ज्यादतर लोग तो इसे स्वास्त के लिए ही खाते हैं पर इससे होने वाले फायदे जानकर आप चोक जाओगे मुमफली में सेहत का खजाना चिपा हुआ होता है इसमें प्रयाप्त मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है जो शारीरिक वृदी के लिए बहुत ही जरूरी है अगर आप किसी कारण से दूद नहीं पी पाते हैं तो मुमफली का सेवन करना शुरू कर दीजिए मुमफली में प्रयाप्त मात्रा में आईरन, केल्शियम और जिंक पाया जाता है इसके अलावा इसे खाने से ताकत मिलती है ये विटामिन E और विटामिन B6 से भरपूर होता है मुमफली की गुणों को देखते हुए ही मुमफली को गरीबों का बादाम कहा जाता है सर्दियों में 100 ग्राम मुंपली खाने से आपकी शारिरिक शम्ता और सुन्दर्ता दोनों ही बढ़ सकती है तो आईए जान लेते हैं मुंपली खाने के हेल्थ बेनेफिट्स के बारे में लेकिन दोस्तों इस वीडियों में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए और दोस्तों हमारी वीडियो को खुब सर लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ रिलेटिव के साथ हमारी वीडियो को शेयर कीजिए ताकि वो भी इस महत्वपुन जनकरी का फायदा उठा सके तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं मुंफली खाने के हेल्थ बेनेफिट्स के बारे में नमबर एक दोस्तों मुंफली खाने से शरीर को ताकत मिलती है इसके अलावा ये पाचन क्रिया को भी बहतर रखने में मददगार है नमबर दो गर्ब बती महिलाओं के लिए मुंफली खाना बहत फायदे मन्द होता है इससे गर्ब में पल रहे बच्चे का विकास बहुत ही अच्छे तरीके से होता है नमबर तीन मुंफली में मुझूद तत्व पेट से जुड़ी कई समस्याओं में रहत देने का काम करते हैं इसके नियमित सेवन से कब्ज की समस्या भी दूर हो जाती है नमबर चार दोस्तों ग्लॉइंग स्किन के लिए विटामिन्स जरूरी होते हैं और मुंफली में विटामिन E के साथ विटामिन B6 भी होता है जो सुन्दर्ता बढ़ाने में सहायक होता है नमबर पांच मुंफली में ओमेगा 6 होता है जो स्किन को कॉमल बनाता है मुंफली का पेस्ट चेरे पर लगाने से रूखी तवचा से निजात मिलता है और मुफली के तेल की मालिश शरीर पर करने से हाथ पैर की कुश्की दूर होती है और सरदी के मौसम में तो अच्छा सोफ्ट बनी रहती है दोस्तो जो लोग बहुत जादा दूबले पतले हैं और अपना वजन बढ़ाना चाते हैं वो रोज एक मुटी सीकी हुई मुफली का सेवन कर सकते हैं ऐसा करने से आप अपने वेट को तेजी से बढ़ा सकते हैं टीबी के रोगियों को सीकी हुई मुंपली का सेवन रोजाना करने से बहुत जल्दी इस बिमारी से छुटकारा मिलता है। दोस्तो मुंपली का तेल भी बहुत जादा फायदे मंद होता है क्योंकि ये खून में कॉलेस्ट्रोल को बाढ़ने से रोकता है जिससे हार्ट अटेक का खत्रा काफी कम हो जाता है और ये पचने में भी बहुत हलका होता है। दोस्तो मुंपली में आईरन और केल्शियम की मातरा रक्त में ऑक्सीजन के परवाहा और हडियों को मजबूत बनाने का काम करती है। यह एनर्जी का बहुत ही अच्छा सोर्स है। इसलिए इसे खाने पर जल्दी बूख नहीं लगती और वेट कंट्रोल करने के लिए मुंपली का सेवन जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों उमीद करती हूँ कि आपको हमारी आज की जानकारी पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शियर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फिर मिलेंगे एक नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद।